कहाने की सुरुवात में हमें समुंदर में कुछ लोगों को दिखा जाता है जो की मचलिया पकल रहे थे इन लोगों ने अपने जाल में बहुत से मचलियों को प्राल करके रखा था खैर अब यहाँ पर सेन कट होता है और हमें एक इनसान को दिखा जाता है जो समुंदर के किनारे बैट करके मचली पकल रहा था अचानक उसे एक डॉल्फिन दिखाई देती है जो समुंदर के किनारे जखमी हालत में पड़ी हुई थी डॉल्फिन की हालत देखने के बाद वो इंसान उसकी हिल्प करना चाता था इसलिए वो पास से गुजर रहे एक लड़का नेलसन को बुलाता है नेलसन से फोन मांगने के बाद वो आदमी रेस्क्यू टीम के पास कॉल कर देता है और इस डॉल्फिन के बारे में उन्हें बताता है तबी वो आदमी देखता है कि उसके मचली पकड़ने की जो काटा था वो समंदर में खीच्य चली जा रही थी वो चला जाता है अपने काटे को पकड़ने के लिए और इधर नेलसन उस डॉल्फिन के पास आता है उसकी हिल्प करने के लिए डॉल्फिन चारो तरब से रस्यों से बनी हुई थी नेलसन के पास एक औजार था जिसकी मदद से वो रस्यों को काड़ देता है रसीयों को चुडाने के बाद वो देखता है कि डॉल्फिन बहुती बुरी तरीके से जखमी हो चुकी है अब कुछ समय बाद उस डॉल्फिन को बचाने के लिए रेस्क्यू टीम भी यहाँ पर आ जाती है रेस्क्यू टीम उस डॉल्फिन का इलाज करने के लिए उसे अपने साथ लेकर जाती है खैर अब इसके बाद नेलसन अपने स्कूल में चला जाता है लेकिन वो स्कूल में काफी लेट से पॉस्ता है इसलिए सर उसे डाटने लगते हैं खैर जब कुछ समय बाद स्कूल की चुट्टी होती है तो नेलसन दुबारा उस डॉल्फिन को देखने के लिए होस्पिटल में जाता है मरीन नाम का एक संस्था था जो जानवरों को रेस्क्यू करने का काम करती थी अंदर जाने के बाद नेलसन की मुलकात हेजल से होती है हेजल की पिता ही इस संस्था को चलाते हैं हेजल कहती है कि मुझे पता है कि तुम उस डॉल्फिन को देखने के लिए आए हो उसके बाद हेजल उसे ऊपर लेकर जाती है और बाकी के डोलफिन्स को दिखाती है जिने रेस्क्यू करके इन लोगोंने उन्हें ठीक कर दिया था हेजल कहती है कि यहाँ पर अजनबियों का आना मना है इसलिए तुम्हें छुपकर रहना होगा नेलसन छुप करके उस डॉल्फिन को देख रहा था लेकिन तभी एक समान किरने की वज़ा से एक लड़की उसे देख लेती है और वो लड़की कहती है कि अगर तुम्हारे पिता इस लड़के को देखेंगे तो तुम्हें बहुत डाटेंगे इसी बीच नेलसन देखता है कि उस डॉल्फिन की पूँच जखमी हो चुकी है और उसका खाना पीना भी बंद है खेर तब यही पर हेजल के पिता आ जाते है इसलिए वो नेलसन को ले करके नीचे चली जाती है नेलसन अपने घर पर जा रहा था तो हेजल कहती है कि अगर तुम्हें दुबारा आना हो तो तुम आ सकते हो मैं तुम्हें इसी जगहां पर मिलूंगी अब घर पर जाने के बाद नेलसन डॉल्फिन के बारे में और रिसर्च करने लगता है और उनके बारे में जानकारी हासिल करता है जब उसकी मुम कमरे में आती है तो वो देखती है कि नेलसन पढ़ते ही पढ़ते सो गया है अब इसी तरीके से अगले दिन Nielsen इस्कूल में जाता है और छुटी हो जाने के बाद वो डॉल्फिन को देखने के लिए होस्पिटल में जाता है जब उसकी मुलकात हेजल से नई होती है तो वो खुद चोरी चुपके डॉल्फिन को देखने लगता है वो देखता है कि यहाँ पर रहने वाले लोग डॉल्फिन की बहुत ही अच्छे से देख भाल कर रहे हैं तबी नेलसन के पीछे एक बड़ा सा पंची आ जाता है जो उसे डिश्टरब करने लगता है और इसी बीच हेजल की पिता कले उसे देख लेते हैं जो उसे अपने पास बलाते हैं और उसे पुछते हैं कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो लेकिन तबी यहीं पर हेजल आ जाती है और वो अपने पिता से कहती है कि यह वही लड़का है जिसने डॉल्फिन की जान बचाई थी और ये यहाँ पर डॉल्फिन को देखने के लिए ही आया है जब डॉल्फिन नेलसन को देखती है तो वो चिडियों की जैसी आवाज निकालने लगती है डॉल्फिन को देख करके नेलसन बहुत खुश था और उसका अब डॉल्फिन में मन लगने लगा था इसलिए उसका वीहेवियर भी चेंज हो चुका था लेकिन अब वो घर से स्कूल के लिए निकलता था लेकिन स्कूल जाता नहीं था वो डॉल्फिन को देखने के लिए उसके साथ समय बिताने के लिए संस्था में आ जाता था आज जब वो संस्था में आता है तो वो देखता है कि हेजल बहुत जोर जोर से रो रही थी हेजल बताती है कि डॉल्फिन की तवियत खराब हो गई थी और उसे बचाने के लिए उसके पूच को काटना पड़ गया और इसलिए वो रो रही थी क्योंकि अब पूच कर जाने की वज़े से वो डॉल्फिन टैर नहीं सकती है खर इसके बाद ये दोनों एक दुसरे के साथ बाते करते हैं और एक दुसरे के बारे में जानने की कोसिस करते हैं नेलसन कहता है कि वो बिने पिता के रहता है उसके पिता उसकी मौम को छोड़ करके कहीं चले गए हैं या सुनने के बाद हेजल उदास हो जाती है और वो कहती है कि मेरी मा ने मेरे पिता को बहुत समय पहले ही छोड़ दिया था तब से मैं बिने मा के ही रहती हूँ खैर इसके बाद ये लोग डॉल्फिन को खाना खिलाने की कोशिस कर रहते लेकिन वो खाना नहीं खा रही थी और अगर वो खाना नहीं खाएगी तो उसके हालत में सुधार नहीं होगा इसके बाद केले नेलसन को खाना खिलाने के लिए कहता है इसके बाद नेलसन डॉल्फिन से कहता है कि अगर तुम खाना नहीं खाओगी तो तुम जल्दी से ठीक नहीं हो पाओगी नेलसन की बातों को मान करके डॉल्फिन खाना खाने लगती है इसके बाद वो अपने समय पर अपने घर पर आ जाता है जहां पर उसके पडोसी उसके घर पर आये हुए थे लेकिन अब उसकी मौम बहुत गुसा थी क्योंकि उन्हें मालुम चल चुका था कि नेलसन काफी दुनों से स्कूल नहीं जा रहा है नेलसन के सरीर से मचलियों की गंद आ रही थी इसलिए उसकी मौम को लगता है कि वो मचलिया पकड़ने के ले जाता है लेकिन इसके बाद नेलसन अपनी पूरी सचाय अपनी मौम को बताता है तो उसकी मौम कहती है कि तुम्हें कल से वहाँ पर जाने की जरूरत नहीं है या कहने के बाद वो नेल्सन को उसके कमरे में भेज देती है इसके बाद उसके पढ़ोसी लोरेन को समझाते हैं कि आज से पहले तुमारा बेटा किसी भी काम को ले करके इतना excited नहीं हुआ था अब लोरेन अपने पढ़ोसीों की बाद समझ जाती है जिसके बाद लोरेन नेलसन के साथ उस संस्ता को देखने ले जाती है अंदर जाने के बाद नेलसन अपनी मॉम को वहां के सभी चीजों के बारे में बताता है अपने बेटे को इतना excited देख करके वो बहुत खुश थी और इसके बाद वो उस डॉल्फिन को देखती है जिसे नेलसन ने बचाया था नेलसन अपनी मॉम से रिक्वेस्ट करता है कि उसे यहां पर आने दिया जाए क्योंकि वो इस काम को करना चाता है उसका इसमें मन लगने लगा है इसके बाद लोरेन की मुलाकात कले से होती है कले कहता है कि तुमारा बेटा इन सब कामों को बहुती बखुवी तरिके से कर रहा है नेलसन को पढ़ने से ज़्यादा सीखने की जरूवत थी इसलिए उसकी मॉम नेलसन को वहां पर जाने की छूट दे देती है अब नेलसन भी इन लोगों के साथ इनकी हल्प करने के लिए आ जाता है दिरे दिरे डोल्फिन की हालत में सुधार हो रहा था वो तैरना सीख रही थी अब नेर्सन इन लोगों के साथ रहने लगा था और नोगों के साथ रह करके दीरे-दीरे सब कुछ सीख रहा था लेकिन डोल्फिन की हालत में सुधार नहीं हो रही थी इसलिए वो ओर्थर नाम के एक डोटर के पास जाता है और उस डॉल्फिन के बारे में उसे सारी बाते बताता है नेलसन की बात मान करके ओर्थर होस्पिटल में आता है और कले से मिलता है वो डॉल्फिन से मिलता है डॉल्फिन की हालत में धीरे-धीरे सुधार तो हो जा रहा था और थर उस समान को बनाने में लग जाता है रात हो जाने के बाद आचानक से काफी तेज से आंधी तुफान आ जाता है जिसकी वज़ा से आजपास काफी ज़्यादा नुकसान हो जाता है और वो होस्पिटल भी बाहर से बहुत ज़्यादा खराब हो चुका था इसलिए क्ले काफी ज़ाधे उदास था मीटिंग में बाते हो रही थे कि अब इस संस्ता को दुबाराद चलाने के लिए यानि कि ठीक करने के लिए कई लाग रुपाए खर्ष होने वाले आए अब इतना रुपाए कोई देने के लिए तैयार नही था और कले के पास भी इतना रुपए नहीं थे कि वो संस्था को ठीक करवा सके इसलिए मीटिंग खतम हो जाने के बाद कले को बता जाता है कि अब इस संस्था को बंद करना पड़ेगा सिर्फ तब तक के लिए जब तक सरकार इस संस्था को ठीक करवाने के लिए पैसे नहीं दे देती है क्योंकि हमारे पास इतने पैसे तो है नहीं कि हम इसे खुद ठीक करवा सके जब बच्चों को मालुम चलता है कि संस्था बंद होने वाली है तो उन पर बहुत गहरा परभाव पड़ता है क्योंकि संस्था बंद होगी तो अब जो जिव जन तु है उन्हें उनके अस्थान पर छोड़ना होगा चाहे वो किसी भी हाल में हो हेजल और नेलसन दोनों ही बहुत उदास हो जाते हैं नेलसन उदास मन से घर की तरफ जा रहा था क्योंकि अब कुछ नहीं बचा था कि तभी रास्ते में उसकी मुलाकात एक औरस से होती है जो नेलसन से कहती है कि वो अपने बच्चे के साथ उस डॉल्फिन को देखने के लिए आई है जो तैर नहीं पा रही है जो जखमी है अब नेलसन उन्हें अपने साथ लेकर जाता है उस डॉल्फिन को दिखाने के लिए डॉल्फिन को देखने के बाद औरत की बच्ची बहुत खुश थी अब इसके बाद नेलसन के दिमाग में एक आइडिया आता है वो कले से कहता है कि अगर हम किसी भी तरीके से उस डॉल्फिन को तो लोग उसे देखने के बाद उसकी help करने के लिए तयार हो सकते हैं और सायद बहुत से लोग यहाँ पर आएं और हमारी help करें डोनेशन के तोर पर अगर हमारे पास कुछ पैसे इकटे हो जाएं तो हम संसा को फिर से चला सकते हैं उनकी बातों को सुनता तो है लेकिन वो जानता है कि इनकी help करने के लिए कोई तयार नहीं होगा लेकिन फिर भी वो बच्चों की बातों को सुनता है और उनके साथ ये काम करने के लिए तयार हो जाता है अब ये लोग इस डॉल्फिन की बात को लोगों तक पहुचाते हैं और जब ये बात मीडिय तक गई तो वे लोग उसे टीवी पर भी दिखाने लगे सभी लोग डॉल्फिन की खबर देखने के बात इंस्पायर हुए और मोटिवेट हुए धीरे धीरे बहुत से टिकट भूख हो जाती है लोग इस संस्ता के पास आ रहते उस डॉल्फिन को देखने के लिए और इधर ओर्थर का वो समान भी बन करके तयार हो चुका था जो एक परकार से डॉल्फिन की पूँच है और उसे तैरने में मदद करने वाली है उसे पहनाने के बाद डॉल्फिन को कुछ समय के लिए बहुत अजीब लग रहा था वो उसे बाहर निकालने की कोशिस कर रही थी लेकिन वो बाहर नहीं निकल पाता है और उसी की वज़ा से वो धीरे धीरे पानी में तैरने लगती है यह देख करके सभी लोग बहुत खुस हो जाते हैं और अब वो डॉल्फिन बहुत ही अच्छी तरीके से पानी में तैर पा रहा ही थी अब उस डॉल्फिन को देखने के लिए संस्ता के बाहर पूरा मेला लग जाता है और बहुत साई लोग उस डॉल्फिन को ठीक करने के लिए डोनेशन भी दे रहे थे इन सभी चीजों के लिए कले बच्चों को सबासी देता है उसे तो लगी नहीं रहाता कि इतने साई लोग उसकी हेल्प करने के लिए आगे आने वाले हैं उसके बाद कले यहाँ पर आये सभी लोगों से कहता है कि आप लोगों की वज़े से ही ये मुंकिन हो पाया है हम अपने संस्ता को दुबारा चला पाएंगे और फिर से जू जन्तूओं की हिल्प कर पाएंगे उसके बाद नेलसन भी सामने आ करके सभी लोगों को सुक्रिया कहता है वो कहता है कि सिर्फ आप लोगों की वज़े से ही उस डॉल्फिन को एक नई जिंदगी मिली है सभी लोग बहुत खुश थे और सभी लोगों के लिए तालियां बजा रहे थे इसके बाद दो स्वीमर्स को पानी में रेस करने के लिए यहां पर लाये जाता है और जब यह लोग पानी में स्वीमिंग करके काफी स्पीड से आगे बाढ़ रहे थे कि तब ही उस डॉल्फिन को यहां पर लाये जाता है और उसे तलाब में छोड़ दिये जाता है अब वो डॉल्फिन ओर्थर के द्वारा बनाया हुए पूच की मुदस से पानी में काफी स्पीड से तैर रही थी और उस डॉल्फिन को तैरता हुआ सभी लोग देख रहते और सभी लोग बहुत खुश थे सभी लोग ओर्थर को बधाई देते हैं क्योंकि उनी की वज़े से ये पोसिबल हो पाया है अब संस्ता के जो ओनर थे वो कले के सामने आते हैं और वो कले से इस संस्ता को चालू रखने के लिए कहते हैं और वो ये भी कहते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए ये संस्ता बंद नहीं होनी चाहिए और अब बच्चे भी बहुत खुशते और इसे के साथ ये कानिये पर समाप्त हो जाती है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से सुक्रिया